हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO। दोस्तों, आज की इस video में हम SOL के जो फर्स्ट एंड थर्ड सेमेस्टर के जो open book exam March 2021 में होने वाले हैं उसकी कुछ इंपॉर्टेंट क्वायरीज़ हैं, वो इस video में हम कवर करने वाले हैं। मैंने इससे पहले भी क्वायरीज़ के ऊपर एक, एक दो video बनाई हुई हैं, आप चाहो तो उन video को जाकर भी देख सकते हो, but still further more queries आप लोगों की हैं जो मैं इस video के थ्रू कवर करने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों इस video को। सबसे पहले बात आती है यहाँ पर Datesheet की। Datesheet दोस्तों जो आई है वो टेंटेटिव Datesheet है, ठीक है। मैंने जितनी भी video Datesheet के ऊपर बनाई है, मैंने साफ-साफ उसमें थंबनेल में भी, टाइटल में भी लिखा है और video में भी बताया कि SOL की टेंटेटिव Datesheet आ गई है। तो क्या बच्चों की क्वेरी ये है कि ये जो Datesheet है ये कंफर्म होगी? 99% चांसेस हैं कि यही Datesheet कंफर्म होगी। अगर 1% Datesheet में कोई चेंजेस भी आते हैं तो I will definitely inform you जब फाइनल Datesheet रिलीज़ होगी, ठीक है। तो प्लीज़ ये मत कहिए कि ये Datesheet फेक है। बहुत से बच्चे बोल रहे थे कि यार ये Datesheet फेक है, तो वो Datesheet फेक नहीं है, वो SOL की वेबसाइट पर है, वो एग्जामिनेशन ब्रांच की वेबसाइट पर है, तो फेक Datesheet बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग अपनी जो इन्फॉर्मेशन है वो करेक्ट करिए, ठीक है। और बाकी जब कंफर्म Datesheet आएगी तो मैं आपको बता दूंगा कि उसमें चेंजेस हुए हैं या नहीं हुए हैं, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे बारी आती है हमारी एग्ज़ाम फॉर्म से रिगार्डिंग। बहुत से बच्चे बोल रहे थे कि सर हमको एग्ज़ाम फॉर्म भी फिल करना है क्या, चाहे वो थर्ड सेमेस्टर वाले हों या फिर फर्स्ट सेमेस्टर वाले हों। तो भाई आप लोगों को कोई भी एग्ज़ाम फॉर्म नहीं फिल करना है, ठीक है। कोई भी एग्ज़ामिनेशन फॉर्म आपको नहीं फिल करना है, लेकिन open book exam के लिए एक रजिस्ट्रेशन होता है, उसमें आपके पैसे नहीं लगते, सिर्फ एक रजिस्ट्रेशन होता है 2 मिनट का, वो आपको करना है। अब बच्चे बहुत से पूछ रहे थे कि यार ठीक है रजिस्ट्रेशन करना है, लेकिन वो करना कब है? तो भाई वो जब भी करना होगा मैं आपको video के थ्रू इन्फॉर्म कर दूंगा। जब आपके मॉक टेस्ट स्टार्ट होंगे तो उससे पहले ही आपको वो करना होगा, ताकि आप मॉक टेस्ट भी दे सको और जो आपका एग्ज़ाम है वो भी दे सको। मॉक टेस्ट बिल्कुल भी मैंडेटरी नहीं है, मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, मॉक टेस्ट में अपीयर होना ज़रूरी नहीं है। मॉक टेस्ट सिर्फ और सिर्फ इसलिए कंडक्ट करवाए जाते हैं ताकि जो बच्चे हैं वो फेमिलियर हो जाएं पोर्टल से, बच्चों को ये चीज़ पता लग सके कि किस तरीके से मुझे पोर्टल को लॉगिन करना है, किस तरीके से वहाँ पर मुझे पीडीएफ फाइल अपलोड करनी है। सिर्फ इसीलिए मॉक टेस्ट कंडक्ट करवाएंगे। अब ये टोटली आप पर डिपेंड करता है कि आप मॉक टेस्ट में अपीयर हो या ना हो, कोई मार्क्स वगैरह कुछ नहीं लगने वाले मॉक टेस्ट के, ठीक है। और जैसे कि मैं आपको बता रहा था, एग्ज़ाम फॉर्म आपको नहीं फिल करने, आपको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन जब भी स्टार्ट होंगे तो मैं आपको बता दूंगा।
आई होप कि मार्च के फर्स्ट वीक में रजिस्ट्रेशन आपके स्टार्ट हो जाएंगे, तो बिल्कुल भी पैनिक नहीं क्रिएट करना है। मॉक टेस्ट के लिए जो रजिस्ट्रेशन होगा, स्टेप बाय स्टेप जो सारा तरीका होगा वो उसके ऊपर सेपरेट वीडियो बनाई जाएगी हमारे चैनल पर। तो प्लीज़ आप लोग बार बार ये सवाल ना पूछें कि मॉक टेस्ट के रजिस्ट्रेशन कब से होंगे। और एग्जामिनेशन फॉर्म आपको नहीं फिल करना है फर्स्ट और थर्ड सेमेस्टर के बच्चों को, वो आप ऑलरेडी फिल कर चुके हो, ठीक है। तो एग्ज़ाम फॉर्म की क्वारी दोबारा से नहीं आए। इसके बाद हमारी बारी आती है कि open book exam में कैमरा ओपन होगा? नहीं जी, open book exam में कोई भी कैमरा, कुछ भी वेबकैम वगैरह कुछ भी ओपन नहीं है। दूसरी चीज़, open book exam आप मोबाइल से इजीली दे सकते हो, लैपटॉप वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है। तीसरी चीज़, open book exam जैसे कि मैंने आपको बताया वेबसाइट पर होगा, पोर्टल तैयार करा जाएगा। पोर्टल का मतलब है वेबसाइट, ठीक है। एक्चुअल में कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, कोई जूम ऐप, कोई माइक्रोसॉफ्ट टीम्स ऐप, ऐसा कुछ डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। एक और चीज़ ये है कि open book exam में नॉर्मल जो आपके पेपर होते हैं वैसे ही पेपर होंगे, कोई एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा। नॉर्मल जो रिटर्न क्वेश्चन होते हैं वही आपसे पूछे जाएंगे। बहुत से बच्चे सवाल कर रहे थे कि SOL का अभी तक हमको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ, तो भाई SOL में तो अभी ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, तो कॉलेज अलॉट होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। जब जब ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट होंगी, हो सकता है सेकंड सेमेस्टर में हो जाएं जब ये फर्स्ट सेमेस्टर के एग्ज़ाम ख़त्म हो, हो सकता है फोर्थ सेमेस्टर में हो जाएं जब ये third semester के एग्ज़ाम ख़त्म हो। तो भाई जब ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट होंगी तभी तो आपको कॉलेजेस का मैसेज आएगा। तभी जब ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं तो आपको कॉलेज का मैसेज अभी नहीं आएगा, अभी आपको कोई भी कॉलेज कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जो हमारी बारी आती है वो ये है ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर की। जब आप open book exam का रजिस्ट्रेशन करोगे तो उसमें जो आपकी SOL के साथ ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर रजिस्टर्ड है वही वाला आप जो डिटेल है वो एंटर करोगे। बहुत से बच्चों का हो सकता है ये वाली जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी या फ़ोन नंबर है वो बंद हो गई हो, तो टेंशन मत लीजिए, जब रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे उसी टाइम पर आपको आपका ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर अपडेट करने का ऑप्शन दिया जाएगा। और वो चीज़ कैसे करनी है वो सब चीज़ें वो हम कवर कर देंगे आने वाली videos में, ठीक है। इसके अलावा हमारी बारी आती है रिकॉर्डेड लेक्चर की। देखिए SOL के जो ऑनलाइन क्लासेस हैं फर्स्ट सेमेस्टर के करंटली चल रहे हैं और third semester की नवंबर के मंथ में ऑलरेडी कंडक्ट हो चुकी हैं। तो जो रिकॉर्डेड लेक्चर हैं वो आपके स्टूडेंट डैशबोर्ड पर आएंगे। third semester के ऑलमोस्ट सभी सब्जेक्ट के आ चुके हैं, तो आपको पहले तो टीम्स ऐप पर लॉगिन करके रखना है, उसके बाद अपने स्टूडेंट डैशबोर्ड में जो रिकॉर्डेड लेक्चर वाला ऑप्शन है ब्लू कलर में, उसमें जाकर आप अपने third semester की जो रिकॉर्डेड क्लासेस हैं वो देख सकते हो। बात रही फर्स्ट सेमेस्टर की, फर्स्ट सेमेस्टर की भी I hope जल्द ही आ जाएंगी।
मे बी शायद मार्च में आ जाएँ, तो आप लोग अपना जो डैशबोर्ड है वो ज़रूर से चेक करते रहिए। उसमें आपका जो रिकॉर्डेड लेक्चर हैं, recorded lecture in the sense जो क्लासेस पहले हो चुकी हैं उसके जो रिकॉर्डेड वीडियो हैं वो आपके स्टूडेंट डैशबोर्ड में आ जाएंगे। ठीक है, थर्ड सेमेस्टर के आ चुके हैं, फर्स्ट सेमेस्टर के भी बहुत ही जल्द उसमें आपको अवेलेबल कर दिए जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे मैं बात कर रहा था सर्वर प्रॉब्लम। सर्वर प्रॉब्लम की बात करूँ उससे पहले कुछ और बात मैं करता हूँ। देखो आंसर शीट में, यानी कि जो open book exam के लिए जब आंसर शीट यूज़ करोगे वो ए फोर साइज़ होनी चाहिए। ए फोर साइज़ से थोड़ी छोटी आंसर शीट भी आती है जो ड्राइंग शीट के नाम से होती है, वो भी आप यूज़ कर सकते हो। आप आंसर शीट लाइंस वाली यूज़ करो, विदाउट लाइंस वाली यूज़ करो, बोथ साइड लाइनिंग वाली यूज़ करो, बोथ साइड प्लेन यूज़ करो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप रजिस्टर का पेज यूज़ करो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। साइज़ ए फोर होना चाहिए। ए फोर से छोटा साइज़ यूज़ कर सकते हो लेकिन बड़ा साइज़ यूज़ नहीं कर सकते। वो इसलिए यूज़ नहीं कर सकते ताकि जब आप उस पर जब आप आंसर लिख दोगे तो पीडीएफ बनाने में आपको दिक्कत आएगी। वो पीडीएफ का पेज पूरा एक पेज में आप बनाओगे तो वो थोड़ा ब्लर हो जाएगा क्योंकि पेज काफ़ी बड़ा होता है ए फोर साइज़ से बड़ा वाला। तो बेहतर है कि ए फोर साइज़ ही यूज़ करें या उससे थोड़ा छोटा वाला भी आप यूज़ कर सकते हो। ठीक है, बाकी आंसर शीट के फर्स्ट पेज पर क्या क्या चीज़ें लिखनी है, अदर पेजेस पे क्या क्या चीज़ें लिखनी है, इसके ऊपर सेपरेट वीडियो मेरी ऑलरेडी बनी हुई है। लेकिन जब open book exam की गाइडलाइन आएंगी, अगर मुझे लगेगा कि दोबारा वीडियो बनानी चाहिए, कोई चेंजेस हुए हैं, तो मैं दोबारा वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल जो वीडियो बनी हुई है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वो वीडियो आप ज़रूर से जाकर देखिएगा। बाकी ओ बी ई पोर्टल का जैसे मैंने बताया रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, इसके ऊपर सेपरेट वीडियो बनेगी। ओ बी ई पोर्टल पर क्वेश्चन पेपर कैसे डाउनलोड करना है, फिर उसमें आंसर शीट कैसे अपलोड करनी है, उसके ऊपर भी सेपरेट वीडियो बनेगी। सेपरेट वीडियो इसलिए बनेगी क्योंकि अभी भी open book exam का पोर्टल एक्टिवेट नहीं हुआ है, तो अभी तो बिल्कुल भी आपको मैं नहीं बता सकता कि किस तरीके से उस पर आपको क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना है। हालांकि पहले की videos हैं, लेकिन मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि हो सकता है कि पोर्टल में कुछ चेंजेस आ जाएं, इस वजह से मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ। ठीक है, तो बेहतर है आप वेट करें आगे आने वाली videos का। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है उसके ऊपर भी सेपरेट वीडियो बनाई जाएगी। एडमिट कार्ड की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, एडमिट कार्ड आपका एग्ज़ाम से कुछ दिन पहले ऑनलाइन आ जाएगा, ऑनलाइन ही आएगा आपका एडमिट कार्ड, उसका प्रिंट आउट लेकर रख सकते हो। मैं रिकमेंड करूँगा हर एक कि प्रिंट आउट लेकर रखना, क्योंकि एडमिट कार्ड की ज़रूरत आपको आगे पड़ सकती है। फिर आप कहोगे कि सर हमारे पास तो एडमिट कार्ड नहीं है। वो क्यों पड़ सकती है? वो इसलिए पड़ सकती है, सपोज़ करिए आपने एग्ज़ाम दे दिया, उसके बाद आपका रिज़ल्ट आ गया, फिर आप चाहते हो कि यार मैं रीचेक करवाऊँ उसको, तो भाई रीचेकिंग करवाने के लिए एडमिट कार्ड की हार्ड कॉपी की ज़रूरत आपको पड़ेगी। तो बेहतर है जब भी एडमिट कार्ड आए तो उसकी या तो पीडीएफ बनाकर कोई ऐसी जगह रख लेना सेफ जगह पे, या फिर प्रिंट आउट लेके रख लेना उसका। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि एडमिट कार्ड जो आएगा उसका प्रिंट आउट लेके ज़रूर से आपको रखना है।
एडमिट कार्ड पे आपका एग्ज़ाम रोल नंबर मेंशन हुआ मिल जाएगा, वो एग्ज़ाम रोल नंबर जो और जो रजिस्ट्रेशन के नाम पे आप पासवर्ड क्रिएट करोगे, उन्हीं एग्ज़ाम रोल नंबर और पासवर्ड के थ्रू आप रोज़ाना लॉगिन करके अपना जो एग्ज़ाम होगा वो करोगे, ठीक है। रोज़ाना इन द सेंस चार दिन पेपर है तो चार दिन। इसके बाद बारी आती है मॉक टेस्ट, तो मैंने आपको बता दिया मॉक टेस्ट मैंडेटरी बिल्कुल भी नहीं रहेंगे, ठीक है। और आप ऐसा ज़रूरी नहीं है कि दिल्ली में ही रहकर एग्ज़ाम दे सकते हो, आप अपने घर के किसी भी कोने में बैठा हो, आप कन्याकुमारी से लेके जम्मू एंड कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक कहीं पर भी बैठे हो आप एग्ज़ाम दे सकते हो। शर्त यह है कि आपका इंटरनेट चलना चाहिए, इंटरनेट चल रहा है तो आप एग्ज़ाम दे सकते हो, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे बारी आती है हमारी एग्ज़ामिनेशन पैटर्न की। दोस्तों मैं मानता हूँ कि आप में से बहुत से बच्चे होंगे जो टेन ईयर में से प्रैक्टिस कर रहे हैं। देखो टेन ईयर जो आप प्रैक्टिस कर रहे हो, सिर्फ और सिर्फ ये दिमाग में रख के प्रैक्टिस करिएगा टेन ईयर में से कि जो क्वेश्चन उसमें आ रहे हैं, जो टॉपिक उसमें आ रहे हैं, कौन-कौन से टॉपिक कवर हो रहे हैं। ये जो एग्ज़ाम है दोस्तों, ये open book exam है, इसमें पैटर्न थोड़ा चेंज हो जाता है क्वेश्चन पेपर का। जो नॉर्मल एग्ज़ाम होता है उसमें पैटर्न अलग होता है, बट ये जो एग्ज़ाम है इसमें पैटर्न थोड़ा चेंज हो जाता है। चेंज इन द सेंस दोस्तों, जो नॉर्मल पेपर होते हैं उसमें आपको आठ में से पाँच क्वेश्चन करने होते हैं, लेकिन जो ओ बी पेपर जो हमने लास्ट ईयर देखे 2020 में, ओ बी का जो पैटर्न है उसमें आपको छः में से चार क्वेश्चन करने होते हैं। तो क्वेश्चन एक कम ज़रूर हो गया, लेकिन चार क्वेश्चन करने का मतलब ये है कि एक क्वेश्चन का आंसर लिखने के लिए आपको ज़्यादा पेजेस यूज़ करने पड़ेंगे। बहुत से बच्चे सवाल करेंगे कि पेजेस कितने लिखें, वो फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। वो फ़र्क उस चीज़ से पड़ता है कि क्वेश्चन में किस चीज़ की डिमांड कर रहा है क्वेश्चन, उसके कितने वैलिड पेजेस होने चाहिए। फिर भी कम से कम चार से छः पेजेस आप एक आंसर के ज़रूर लिख कर आइएगा, ज़्यादा लिखने की ज़रूरत बिल्कुल भी मत करिएगा। सपोज़ करिए तीन घंटे का पेपर है, तो आपको, वैसे पेपर चार घंटे का है, तो तीन घंटे का पेपर है तो आपको डिवाइड कर लेना है कि कौन सा आंसर कितने मिनट में करना है, ठीक है। एक्स्ट्रा टाइम उसमें नहीं देना है आपको बिल्कुल भी। अच्छा, अब यहाँ पे हमारी बारी थी कि open book exam की प्रिपरेशन कहाँ से करें, क्या स्टडी मटेरियल इनफ रहेगा या टेन ईयर इनफ रहेंगे। देखो मैं पर्सनली ये हमेशा कहता आया हूँ कि अगर आप दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हो किसी भी सेमेस्टर एग्ज़ाम में, तो आपको प्रिपरेशन रेफरेंस बुक से करनी चाहिए। कोई स्टडी मटेरियल टेन ईयर सब ठीक है पढ़ जाते हैं जब आप रेफरेंस बुक से पढ़ते हो, ठीक है। मैं जानता हूँ कि जो ह्यूमैनिटीज़ स्ट्रीम के बच्चे हैं, पॉलिटिकल साइंस के या हिस्ट्री के, उनके एक पर्टिकुलर बुक नहीं आती, मतलब एक बुक नहीं होती जिसमें सारे चैप्टर कवर हो जाएं। फर्स्ट ईयर में ज़रूर आती है, आई थिंक पॉलिटिकल साइंस की ओपी गाबा आती है, लेकिन आई थिंक थर्ड सेमेस्टर में कोई एक स्पेसिफिक बुक नहीं मिलती जिसमें सारे टॉपिक्स कवर हो जाएं। फिर भी मेरी हमेशा पर्सनल ये राय रहती है कि कहीं ना कहीं से आप अलग-अलग बुक से मटीरियल कलेक्ट करके उसमें से पढ़ो।
लेकिन एक और पॉइंट आपको समझना चाहिए, जो स्टडी मटेरियल है, वैसे बहुत से मिथ बनते हैं कि स्टडी मटेरियल SOL का बेकार है। दोस्तों अगर आप स्टडी मटेरियल को ओपन करोगे, उसमें थोड़ा बहुत पढ़ना शुरू करोगे, अगर देखो सबसे पहली चीज़ तो ये होती है कि इंसान अगर किसी बुक को पढ़ता है, उस बुक में उसको सभी चीज़ें समझ में आ रही हैं। अब वो बुक का मतलब मेरा ये है, वो टेन ईयर भी हो सकता है, वो स्टडी मटेरियल भी हो सकता है, वो या फिर वो कोई रेफरेंस बुक भी हो सकती है। अगर उस बुक में आपको समझ में आ रही हैं चीज़ें तो डेफिनेटली उस बुक में से आपको पढ़ना चाहिए। हो सकता है मुझे वो बुक अच्छी ना लगे, हो सकता है सामने वाले को वो बुक अच्छी लग रही हो पढ़ने में। तो इस चीज़ को ज़रूर से दिमाग में रखें कि स्टडी मटेरियल बुरा नहीं है, स्टडी मटेरियल की ज़रूर आप हेल्प लीजिए, ठीक है। और दूसरी बात यह है दोस्तों, open book exam जो होगा उसमें क्वेश्चन थोड़े ट्रिकी आ सकते हैं। पॉलिटिकल साइंस में मैं बिल्कुल भी नहीं कहूँगा क्वेश्चन ट्रिकी आएंगे, उसमें डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे पॉलिटिकल साइंस में तो, ठीक है। जो आपका बिजनेस सब्जेक्ट है उसमें बीकॉम में, इसमें क्वेश्चन थोड़े ट्रिकी आ सकते हैं, लेकिन अल्टीमेटली क्वेश्चन का आंसर तो वही लिखना है जो आपके सिलेबस में है। तो स्टडी मटेरियल की आप हेल्प लीजिए प्रिपरेशन करने के लिए। थोड़े बहुत क्वेश्चन टेन ईयर में देखिए, टेन ईयर में ऐसा नहीं है कि सारे क्वेश्चन बेकार होते हैं, कुछ क्वेश्चन की क्वालिटी बेकार होती है उसमें, लेकिन कुछ क्वेश्चन की क्वालिटी अच्छी भी होती है टेन ईयर में। तो आप प्रिपरेशन के लिए स्टडी मटेरियल यूज़ करिए, टेन ईयर यूज़ करिए, ठीक है। किंग चैम्पियन भी बहुत से बच्चे यूज़ करते हैं, वो आप यूज़ करिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कोशिश ये करिएगा कि आंसर जब आप open book exam में लिखने बैठें तो एग्जैक्ट सेम कॉपी ना करें। आप सेम कॉपी कर भी ना पाओ, कर भी नहीं पाओगे वैसे भी, क्योंकि सपोज करिए पाँच छः पेजेस का आपको आंसर लिखना है, आप उसको टेन ईयर में से रट के चले गए, तो टेन ईयर में तो पाँच छः पेजेस का आंसर I don't think कि होता है, बहुत ही रेयरली होता है उसमें तो। तो बेहतर है कि आंसर जब आप लिखो तो उसको थोड़ी बहुत अपनी लैंग्वेज में भी लिखो। चीज़ों का कॉन्सेप्ट अगर क्लियर होगा तो अपनी लैंग्वेज में आप आंसर लिख सकते हो, अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है तो, या हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हो, हिंदी अच्छी है तो। तो इस चीज़ से एक और पॉइंट मेरे दिमाग में आ गया कि आपने कोई भी मीडियम चूज़ किया हो, इंग्लिश मीडियम चूज़ किया हो या हिंदी मीडियम चूज़ किया हो, आप अपना आंसर या तो पूरा इंग्लिश में लिखेंगे सारे आंसर, या पूरा हिंदी में लिखेंगे, ठीक है। तो आप irrespective of your chosen medium you can attempt your question paper either in English और इन हिंदी, तो किसी भी लैंग्वेज में आप लिख सकते हो। और बस प्रिपरेशन का मैंने आपको बता ही दिया कि स्टडी मटेरियल बिल्कुल आप देखो, कोई बुराई नहीं है स्टडी मटेरियल से पढ़ने में, आप देखो, क्योंकि यार हमारे पास कोई ऑप्शन है भी नहीं इस वक्त। अगर मार्केट में आप रेफरेंस बुक लेने चले जाओगे ना, तो मुझे नहीं लगता कि एक महीने में उसको आप कवर कर सकते हो। करने को तो हो जाएगा, लेकिन एक सब्जेक्ट नहीं है आपके पास, चार सब्जेक्ट आपको देखने हैं, ठीक है। और चार सब्जेक्ट देखने से मेरा मतलब दोस्तों ये है कि अगर सपोज़ करिए थर्ड सेमेस्टर वाले बच्चों के पास इंग्लिश सब्जेक्ट है, सपोज़ करिए प्रोग्राम वाले बच्चे हैं उनके पास इंग्लिश सब्जेक्ट है, तो उस पर उतनी तरजीह नहीं देनी अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है तो, क्योंकि उसमें सारी चीज़ें अनसीन आती हैं। तो बिल्कुल भी मत करिए कि आप इंग्लिश लेके बैठ गए हैं, उसकी रोज़ाना प्रैक्टिस कर रहे हैं। इंग्लिश में हर चीज़ अनसीन आती है। इंग्लिश का पेपर हमेशा इंसान के लक पर डिपेंड करता है कि उसका लक कैसे चल रहा है एग्ज़ाम वाले दिन। ये मेरा पर्सनल मानना है। बाकी अभी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि इंग्लिश की प्रैक्टिस आपको करनी है या नहीं। बाकी के तीन सब्जेक्ट हैं उसकी प्रैक्टिस करिए। अभी एक महीना है, तीस दिन है, दस दिन में एक सब्जेक्ट अगर आपको करना हो open book exam के लिए तो वो ईजिली हो जाएगा। Open book exam के लिए हर चीज़ और कॉन्सेप्ट समझने की ज़रूरत नहीं है। कुछ कॉन्सेप्ट्स का नोट्स खुद से बनाकर रख लो ताकि जब ओ बी ई हो तो उस नोट्स में से ही देखकर ही आप उसका आंसर लिख सको, ठीक है। अच्छा, अब जो मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ थी दोस्तों वो ये थी कि सपोज़ करिए जिस दिन हमारा open book exam हो उस दिन पोर्टल हैंग हो गया तो क्या होगा, क्योंकि हमने लास्ट ईयर का ट्रेंड देखा है कि ओ बी ई वाले दिन वेबसाइट बिल्कुल हैंग हो जाती है। क्वेश्चन पेपर डाउनलोड तो हो जाता है, ठीक है। अब सपोज़ करिए ढाई बजे पेपर है तो चार बजे तक या पाँच बजे तक तो वेबसाइट ठीक चलेगी, लेकिन जब पेपर ख़त्म होने का टाइम आएगा, जब बच्चे उस पर आंसर शीट अपलोड करने सारे बच्चे एक साथ लगेंगे तो भाई वेबसाइट ज़रूर से हैंग कर सकती है, इसके बहुत ही स्ट्रॉन्ग चांसेस है। तो ऐसी सिचुएशन में हमको क्या करा जाए? देखो यार, पहले तो आपको कुछ चीज़ें दिमाग में रखनी है कि पीडीएफ बनाने में बिल्कुल भी आपको गलती नहीं करनी। बहुत से बच्चों का मैंने क्या देखा था लास्ट ईयर, उन लोगों ने पीडीएफ तो बना ली थी लेकिन उनकी पीडीएफ फाइल ही करप्ट थी। पीडीएफ फाइल करप्ट इसलिए थी क्योंकि बहुत से एप्लीकेशन ऐसे आते हैं गूगल प्ले स्टोर पर, आप उनसे पीडीएफ ज़रूर बना सकते हो, लेकिन पीडीएफ बनाने के बाद जब उसका आप नाम चेंज करने जाते हो ना पीडीएफ का, वहाँ पर दिक्कत हो जाती है। नाम चेंज करने के बाद आपको पीडीएफ के अंदर डॉट पीडीएफ भी लिखना पड़ता है, तब जाके वो फाइल पीडीएफ में होती है। लेकिन अगर आप उसका जो डिफ़ॉल्ट नेम है वो पूरा हटा के उस पीडीएफ का नाम ही चेंज कर देते हो तो वो पीडीएफ फाइल नहीं कराई जाती, वो खुलेगी ही नहीं आपके फ़ोन में। वो फिर खुलेगी ही नहीं तो वही रीज़न है कि पोर्टल में वो अपलोड भी नहीं होती, उसमें दिखाता है अननोन फाइल एरर। तो पीडीएफ बनाओ तो आप देख लो कि मेरे फ़ोन में जब जो मैंने पीडीएफ बनाई है, नाम चेंज करने के बाद वो पीडीएफ मेरे फ़ोन में फाइल मैनेजर में ओपन हो रही है या नहीं, इस चीज़ का ज़रूर से ध्यान में रखना है। दूसरी चीज़ जो मैं आपको बताता आया हूँ, पीडीएफ फाइल का साइज़ कैसे रिड्यूस करना है, ये चीज़ भी आपको दिमाग में रखनी है। दोस्तों पीडीएफ फाइल का नाम देने की ऐसा कोई नीड नहीं होती, लेकिन बच्चे नाम इसलिए देते हैं ताकि जब वो पोर्टल पर अपलोड करने जाएं तो ईजिली उनको अपने फाइल मैनेजर में वो पीडीएफ सेलेक्ट करने के लिए, सेलेक्ट करना उनके लिए ईजी हो जाए कि हाँ जी इस पीडीएफ का मैंने ये नाम दिया था, तो वो उसको ढूंढना मेरे लिए ईजी हो जाएगा। वैसे यूनिवर्सिटी की तरफ से कोई भी ऐसा गाइडलाइन नहीं होती कि पीडीएफ फाइल का आप कोई नाम दो।
रेगुलर कॉलेज में वो बच्चे, वो उनके टीचर बोलते हैं कि इस नाम से अपलोड करना, बट ऑफिशियल गाइडलाइन ऐसे कुछ नहीं होती कि पीडीएफ फाइल का आपको कोई नाम देना है, ठीक है। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान में रखिएगा। और हम जो बात कर रहे थे पोर्टल की कर रहे थे, अगर पोर्टल हैंग हो जाए तो क्या होगा। देखिए लास्ट ईयर क्या हुआ था, जो दिल्ली यूनिवर्सिटी ने जो अगस्त में एग्ज़ाम लिए थे उसमें पोर्टल के साथ साथ ईमेल की फैसिलिटी दी थी कि आप ईमेल कर सकते हो। सपोज़ करिए आपका पेपर साढ़े पाँच बजे ख़त्म हो रहा है या साढ़े छः बजे ख़त्म हो रहा है, आपने फाइल अपलोड नहीं हो रही है आपसे, तो आप मेल कर सकते हो उन लोगों को, ठीक है। लेकिन मेल करने का मतलब दोस्तों ये नहीं है कि आपका एग्ज़ाम साढ़े छः बजे ख़त्म हो रहा है, आप मेल कर रहे हो नौ बजे, दस बजे, ग्यारह बजे, आठ बजे, ये चीज़ बिल्कुल भी मत करिएगा, ठीक है। मेल करने का मतलब यह है कि बिल्कुल इमरजेंसी सर्कमस्टांसेस में ही आप मेल करो। पहले आप पूरी पूरी कोशिश पोर्टल पर ही अपलोड करने की करो, फिर मेल करो। मेल करने का जो मतलब जो लास्ट ईयर जो दिसंबर में एग्ज़ाम होते हैं उसमें जो ऑफिशियल गाइडलाइन में मेल करने की फैसिलिटी नहीं दी गई थी, लेकिन जब पेपर हुआ बच्चों ने फेस करी डिफ़िकल्टीज, तब इन्होंने अल्टरनेट तरीका निकाला था कि हाँ जी आप अपने कॉलेज के नोडल ऑफिसर को मेल कर सकते हो। तो अब जो मार्च में एग्ज़ाम होने वाले हैं उसमें डेफिनेटली आपको मेल करने की भी फैसिलिटी दी जाएगी, ठीक है। लेकिन मेल करने से पहले आपको पोर्टल पर ही सारी तैयारी करनी होगी, पोर्टल पर ही अपलोड करने की कोशिश करनी है कि मेरी पीडीएफ फाइल पोर्टल पर ही अपलोड हो जाए। अगर नहीं होती पोर्टल पर अपलोड तब मुझे मेल करना है, ठीक है। तो यही कुछ तरीके हैं दोस्तों open book exam के। आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी लंबी लगी होगी, मुझे जानता हूँ, बट मैंने ट्राई करा है कि जो भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो आप लोगों को दी जाए, ताकि जो फर्स्ट टाइम अपीयरेंस है open book exam में उनको कोई दिक्कत ना आए। बाकी इसके अलावा भी कुछ ज़रूरत पड़ती है वीडियो बनाने की, एक वीडियो, दो वीडियो, दस वीडियो ज़रूर मैं वीडियो बनाऊंगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करते रहिए। आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं और पहली बार अगर चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.